To ROYAL TEACHING CENTER YouTube channel. आइए आज हम लोग देखते हैं mechanic diesel का iti ncvt cbt exam के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन। ठीक है, ये जो आप क्वेश्चन अभी आप देख पा रहे हैं यह nimi द्वारा जो जारी किया गया है, ये पीडीएफ से क्वेश्चन है और इसी से एग्जाम में आने की 100% संभावना है, इसलिए वीडियो में आप अंत तक बने रहें ताकि आप cbt exam अच्छी तरह से जो है कि दे पाएँ और आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आए cbt exam में। तो क्वेश्चन नंबर 82 हम लोग अब से देखेंगे। ठीक है, 82 से पूर्व वीडियो अपलोड हो चुका है, आप लोग उसको भी देखें। तो देखें इसमें से क्वेश्चन कह रहा है 82 नंबर में कह रहा है कि स्पैनर का नाम क्या है। ठीक है, ये जो स्पैनर देख रहे हैं, अब इसमें से स्पैनर कौन सा है, ठीक है, ये पहले समझें कि स्पैनर इसमें से कौन सा है। स्पैनर इसमें से यह है, ठीक है, जो घेरा वाला भाग तक है, ठीक है, वो स्पैनर। ये जो गोल वाला भाग है, ठीक है, ये इसका स्पैनर नहीं है। ठीक है, इस गोल वाले भाग में ये देख रहे होंगे कि, अ, कुछ जो है कि खाली रिक्त स्थान है। ठीक है, यहाँ इस रिक्त स्थान में जो है कि इसको लगा करके खोला जा रहा है, तो इसको कहा जाता है हुक स्पैनर। क्या कहते हैं हम लोग इसे? Hook spanner. Option number C इसका सही आंसर होगा। ठीक है, हुक स्पैनर इसको कहा जाता है। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में 82 नंबर में है, 82 तो हो गया, 83 में, ठीक है, कह रहा है कि आकृति में एक वर्नियर स्केल की मान की गणना करें। ठीक है, तो वर्नियर कैलिपर में जो स्केल होता है, ठीक है, जैसे कि स्टील फुट रूल में पैमाना होता है, उसी तरह से वर्नियर कैलिपर के स्केल में भी पैमाना दिया रहता है। ठीक है, तो इसका कह रहा है आपको मेजरमेंट करके बताने के लिए। तो इसमें से जो है कि, कि इनकी गणना करें। ठीक है, तो इसका जो है कि आंसर हो जाएगा 0.09 यूनिट्स। ऑप्शन नंबर इसका जो है कि डी नंबर आंसर सही हो जाएगा, option number D 0.09 unit. ठीक है, तो इस तरह से जो है कि अब इसको कैसे समझेंगे, तो इसको देखें कि क्या समझेंगे कि ये जो 10 तक है, ठीक है, और ये कहाँ तक आकर के ये इसका जो है नीचे एक है यहाँ और दूसरा है यहाँ। ठीक है, तो दूसरा वाला जो पार्ट है वो किसके जो है कि समानांतर में आया है, तो पहला के 0.9 में ये 10 तक पूरा हो जाता है। ठीक है, अगर मान के चलिए ये 10 जो है 0.8 में पूरा हो जाता है, तो इसका मान हम लोग बोलते हैं 0.08, लेकिन कहाँ पूरा हो रहा है, 10 कहाँ पूरा हो रहा है, 0.9 के पास। ठीक है, तो इस तरह से इसका हो गया 0.09 यूनिट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन 84 नंबर में है, वर्नियर कैलिपर में ठीक है, 84 में हम लोग देखेंगे वर्नियर कैलिपर में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम ज्ञात करें। ठीक है, तो ये जो एक्स है, ठीक है, यहाँ की बात कर रहा है इसका, तो ये क्या होता है, ये स्लाइड करता है, सरकता है। ठीक है, हम बताए थे इससे पिछले क्वेश्चन में कि ये जो है जाव होता है, ये भी जाव होता है और यह भी जाव होता है, दोनों जाव होता है। ये फिक्स्ड जाव होता है, ठीक है, ये फिक्स्ड जाव होता है और ये जो है मूवेबल जाव होता है, एम फोर मूवेबल जाव। ठीक है, तो इस तरह से जो है कि इस दोनों जाव के बीच में जो है कि कोई भी जो है कि हम लोग इसको जो है कि जॉब को रखते हैं और इसमें से जो है कि मेजरमेंट इसका किया जाता है। ठीक है, यहाँ लाल जो देख रहे हैं यह इस जगह जॉब को रखते हैं। तो ये जो मूवेबल करता है, मूव करता है, तो ये नीचे का पार्ट्स ही मूव नहीं करता है, साथ साथ ऊपर का पार्ट्स भी मूव करता है, यह भी पार्ट्स मूव करता है। इसलिए मूव करना मतलब स्लाइड करना, सरकना। ठीक है, इसलिए इसको जो है कि जो कहा गया एक्स का जो नाम पूछा जा रहा है आपका, एक्स का नाम हो जाएगा स्लाइडिंग यूनिट। क्या नाम हो जाएगा? Sliding unit. Option number C आपका सही हो जाएगा, स्लाइडिंग यूनिट। ठीक है, इसके बाद जो है कि 85 नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, कह रहा है मैट्रिक सिस्टम में वर्नियर कैलिपर की सबसे कम गिनती क्या है। ठीक है, तो वर्नियर कैलिपर में जो इसका सबसे कम गिनती होता है वह होता है zero point zero two M M. आगे क्वेश्चन में हम लोग देखेंगे। ठीक है, zero point zero two M M होता है, तो zero point zero two M M आपका ऑप्शन नंबर सी में है, तो ऑप्शन नंबर सी सही हुआ। इसके बाद 86 नंबर में हम लोग देखते हैं, 86 में कह रहा है, 86 क्वेश्चन में कह रहा है कि काम के टुकड़े के अंदर बाहर और गहराई को मापने के लिए किस मापक यंत्र का उपयोग करते हैं। ठीक है, तो देखिए अगर मान के चलिए कि बाहर व्यास या मोटाई मापना है, ठीक है, तो उस या गहराई भी मापना है, तो उसके लिए वर्नियर कैलिपर का उपयोग करते हैं। कैसे? क्योंकि गहराई मापने के लिए वर्नियर कैलिपर में स्केल जो होता है वो डिप्थ स्केल भी होता है। आप ये जैसे इसको क्वेश्चन को देखें 84 में, ठीक है, तो यहाँ जो है कि ये जो स्टिक देख रहे हैं, ये जो स्टिक देख पा रहे हैं, इससे गहराई मापा जाता है, और यहाँ जो देख पा रहे हैं इससे किसी भी जॉब की बाहरी गोलाई या मोटाई को मापा जाता है। ठीक है, तो आपका क्वेश्चन इसी तरह से कह रहा है। ठीक है, गोल गोलाई, बाहरी गोलाई, उसके बाद जो है गहराई मापने के लिए तो हम लोग किसका उपयोग करते हैं, इसका ही उपयोग करते हैं, किसका, वर्नियर कैलिपर का। ठीक है, तो आपका वर्नियर कैलिपर ऑप्शन नंबर किसमें है, डी में है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी जो है कि छियासी का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, वर्नियर कैलिपर का हम लोग उपयोग करते हैं। इसके बाद 87 में कह रहा है आंतरिक और बाहरी माप को मापने के लिए वर्नियर कैलिपर के किस भाग का उपयोग किया जाता है। ठीक है, तो आंतरिक और बाह्य मापने के लिए क्या, किसका, दोनों जॉ के बीच में रखेंगे, तो इसका मतलब हो गया क्या, मूवेबल जॉ, मूवेबल जॉ का उपयोग हम लोग करते हैं। इसके बाद 88 नंबर का क्वेश्चन में हम लोग देखते हैं, कह रहा है zero point zero one M M की सबसे कम गिनती के साथ वर्नियर कैलिपर को रीडिंग करना है, पढ़ना है, ठीक है। तो 88 नंबर में हम लोग देखेंगे और इसी तरह का क्वेश्चन दो तीन क्वेश्चन इसमें से है, ठीक है। तो देखिए, तो अब इसमें से जो दिया गया ये किसके पास है आपका, यहाँ पे चार के पास है, ये चार के पास है, ठीक है। तो इसका जो है zero point one M M की सबसे कम गिनती के साथ वर्नियर कैलिपर को पढ़ना जो है तो चार के पास है। ये यहाँ पे इसको इसका कह रहा है बताने के लिए आपको, इसका हो जाएगा फोर्टी फोर दशमलव फोर एम एम, option number B इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद फिर एट्टी नाइन नंबर में देखते हैं, कह रहा है zero point one M M की सबसे कम गिनती के साथ वर्नियर कैलिपर को पढ़ना, उसी तरह का क्वेश्चन पुनः आ गया है, ठीक है। अब यहाँ पे जो है कि आपका कहाँ है, यहाँ पे दो और चार के बीच में है, दो और चार के बीच में, ये जो ब्लैक टाइप का देख रहे हैं इस पर ही रीडिंग होगा, ठीक है। तो दो और चार के बीच में क्या आता है, तीन आता है, तो इसलिए इसका हो जाएगा जीरो पॉइंट तीन M M, option number B हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद जो है कि नाइन्टी नंबर का क्वेश्चन में हम लोग देखते हैं, नाइन्टी नंबर का क्वेश्चन है, इसी तरह का है, फिर वर्नियर स्केल से संबंधित क्वेश्चन है। नाइन्टी नंबर में कह रहा है वर्नियर कैलिपर में एक्स के भाग का नाम दें। अब ये जो है एक्स की लिखा नहीं गया, भूल गया, ये चार के पास की बात कर रहा है, किसके पास, चार के पास। तो चार जो है दो है, फिर जो है चार है, फिर छः है, फिर आठ है, दो के रेंज में ये बटा हुआ है, ठीक है। तो अब यहाँ जो है कि छः है, ठीक है, और इधर जो है कि मान के चलिए सात है, ठीक है, और इधर जो है कि आपका पाँच और छः के बीच में है, ठीक है। तो इस तरह से जो है कि इसका जो है कि एक्स वाले भाग का नाम जो कह रहा है यहाँ पे बताने के लिए, ठीक है, तो छः और सात के बीच में है और यहाँ जो है कि चार से है, तो इसका जो है कि चौवन दशमलव चार एम एम आ जाएगा, इसका क्या हो जाएगा चौवन दशमलव चार एम एम, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद जो है कि नाइन्टी वन में देखते हैं, सबसे छोटा संभव माप क्या है जिसे गहराई से माइक्रोमीटर के साथ लिया जा सकता है। तो माइक्रोमीटर का जो लिस्ट काउंट होता है उसी की बात किया जा रहा है, तो लिस्ट काउंट कितना होता है, zero point zero one M M होता है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। इसके बाद जो है कि नाइन्टी टू नंबर में कह रहा है कि पिस्टन पिन, पिस्टन पिन जो है के व्यास को मापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, ठीक है। आप पिस्टन पिन जो है जनरली अगर सिंगल सिलेंडर इंजन की पिस्टन की बात करते हैं, बाइक वगैरह का पिस्टन पिन, तो वह पिस्टन पिन का आकार जो है आपके पेन का जो है जो ढक्कन होता है उस आकार का लगभग होता है, ठीक है।
तो अब उसको जो है कि अगर उसको मापना है, that means समझिए कि आपका जो है कि एक छोटी सी उंगली जो है, ठीक है, उसको अगर मापना है कि यह कितना जो है कि, अ, मोटा है, तो उसको मापने के लिए हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, ठीक है, उसको मापने के लिए हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, बाहरी गोलाई और मोटाई को मापने के लिए हम लोग किसका उपयोग करेंगे, ठीक है। तो इसमें से देखिए क्वेश्चन दिया गया है, ठीक है, तो हम लोग किसका उपयोग करते हैं, आउटसाइड माइक्रोमीटर का। किसका उपयोग करते हैं, आउटसाइड माइक्रोमीटर का हम लोग इसका उपयोग करेंगे किसी भी जॉब की बाहरी गोलाई मोटाई मापने के लिए। इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी आंसर सही हो जाएगा, आउटसाइड माइक्रोमीटर। अब ये जो देख पा रहे हैं ये आउटसाइड माइक्रोमीटर 93 नंबर, ये जो देख पा रहे हैं हम लोग 93 नंबर में आउटसाइड माइक्रोमीटर को रीडिंग करना है, पढ़ना है। तो हम लोग जानते हैं कि माइक्रोमीटर को पढ़ने के लिए तीन डिवीज़न की आवश्यकता होती है। एक जो है कि सब डिवीज़न, ठीक है, एक सब डिवीज़न, मेन डिवीज़न और एक होता है थंबल डिवीज़न। ये तीनों जो है कि जहाँ चिन्ह लगा है ये तीनों डिवीज़न को मिला करके तब पढ़ा। जैसे कि एक अगर आपका बात करें घड़ी को देखना, तो घड़ी का समय हम लोग कैसे देखते हैं, एक घंटा की सुई, ठीक है, फिर जो है कि एक मिनट की सुई, और फिर एक जो होता है क्या होता है, एक होता है सेकंड की सुई। इस तरह से जो है देखते हैं। आपको टाइम जो है एक्यूरेट अगर बताना है तो आप घंटा मिनट सेकंड तीनों एक साथ बोलेंगे तो शुद्ध समय हुआ वो, ठीक है। जनरली हम लोग नज़रअंदाज करते हैं कि सेकंड को, लेकिन नहीं, तो जब तीनों को मिला के बोला जाएगा तो उसी तरह से माइक्रोमीटर में रीडिंग जब करते हैं तो तीनों को मिला के main division, main division, sub division और थंबल डिवीजन तीनों को मिला के रीडिंग किया जाता है, ठीक है। तो अब इसमें कह रहा है बाहर के माइक्रोमीटर को पढ़ना क्या है, तो इसमें से देखिए ये डेटम लाइन जो है कि कहाँ तक आया हुआ है, ठीक है, इस, इसके हिसाब से हम लोग इसको जो है कि देखेंगे, ठीक है। ये जैसे पाँच है, इसके बाद जो है कि पाँच के बाद इधर आगे बढ़ेंगे, इस तरफ आगे बढ़ेंगे, छः सात आठ, ठीक है, तीन, तीन लकीर यहाँ दिख रहा है तो आपको आठ हो गया, ठीक है। तो आठ से संबंधित सभी ऑप्शन है। अब इसमें से जो है कि अब फिर इसका जो है कि देखेंगे कितना है, ठीक है, तो ये जो है कि ऑप्शन नंबर इसका जो है कि एट दशमलव सिक्स नाइन एम एम हो जाएगा, ठीक है, एट दशमलव सिक्स नाइन एम एम, ठीक है। तो इस तरह से जो है कि सभी डिवीजन को मिला करके तब इसको रीडिंग करते हैं। अब इसके बाद जो है कि 94 नंबर का क्वेश्चन में देखेंगे, आउटसाइड, आउटसाइड माइक्रोमीटर जीरो दशमलव फाइव एम एम की रीडिंग क्या है, ठीक है। तो इसका जो है कि रीडिंग जो है कि जीरो दशमलव फाइव एम एम जो है कि माइक्रोमीटर का जो है कि रीडिंग क्या हो सकता है। तो आइए देखते हैं इसका ऑप्शन क्या क्या दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ जो है कि दिया गया, अब इसका कह रहा है कि क्या इसका रीडिंग हो सकता है, तो अब इसमें से देखें ये जो है कि आपका मेन डिवीजन, ये मेन डिवीज़न ऊपर वाला, नीचे वाला सब डिवीज़न, और इधर वाला जो देख रहे हैं ये थंबल डिवीज़न है। तीन, तीनों डिवीज़न को मिला करके हम लोग इसको देखते हैं, ठीक है। तो अब इसमें से जो है कि देखें, अब जो है कि जीरो से लेकर के, ठीक है, एक इधर बढ़ते जाएंगे, इस तरफ हम लोग बढ़ेंगे इस तरफ, ठीक है। तो इस तरफ अगर बढ़ते हैं, जीरो से लेके एक है, एक तो जीरो है, एक, एक, एक लाइन एक हो गया, फिर ये लाइन दो हो गया, तो दो से संबंधित आएगा इसमें, तो दो से संबंधित सभी ऑप्शन है इसमें। अब आपको जो है कि लिस्ट काउंट और जो है कि सब डिवीज़न को भी ध्यान में रखना है, इसके बाद मेन डिवीज़न को, थंबल डिवीज़न सभी को ध्यान में रखना है। तो इसका जो है कि आंसर हो जाएगा सी नंबर टू दशमलव सेवन फाइव, ठीक है। जनरली आप लोग को आईटीआई में हम बताए हैं कि माइक्रोमीटर का रीडिंग कैसे लिया जाता है, ठीक है। तो आइए इस चीज़ को देखते हैं 95 नंबर क्वेश्चन में। 95 का क्वेश्चन कह रहा है स्लॉट के आकार के अंदर किस उपकरण का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो स्लॉट के आकार के अंदर जो है कि किस उपकरण का उपयोग किया जाता है, तो ये स्लॉट जो है जो मतलब जो है कि बड़ा छोटा उसको किया जा सकता है, तो उसमें से किसका हम लोग उपयोग करते हैं, तो उसमें से उपयोग करने के लिए जो है कि हम लोग किस, किसका चयन करेंगे, स्लॉट के अंदर किस उपकरण का उपयोग किया जाता है, तो ये है आउटसाइड माइक्रोमीटर का उपयोग हम लोग करेंगे। ऑप्शन नंबर बी सही होगा, आउटसाइड माइक्रोमीटर, ठीक है। अब जो है कि 96 नंबर में आते हैं। 96 का क्वेश्चन कह रहा है कि what is the check the vacuum gauge, ठीक है, इसको हिंदी में टीके गेज के साथ क्या जांच करनी चाहिए, तो वैक्यूम गेज के साथ हम लोग किसका मापन करते हैं, तो ठीक है, तो वैक्यूम गेज के साथ जो हम लोग मापन करते हैं इनलेट मैनिफोल्ड का रिसाव को माप करते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही इसका आंसर हो जाए। इनलेट मैनिफोल्ड सिस्टम में रिसाव जो होता है उसका जो है जांच हम लोग करते हैं किसके द्वारा, वैक्यूम गेज के द्वारा, ठीक है। वैक्यूम गेज के द्वारा हम लोग किसका पता करते हैं, रिसाव का पता करते हैं, ठीक है। इसके बाद जो है कि नेक्स्ट क्वेश्चन है 97 नंबर। अब देखिए चीजल का उद्देश्य क्या है, छेनी का उद्देश्य क्या है, ठीक है। तो छेनी का काम क्या होता है, इसको जो है कि छांटने से संबंधित है, ठीक है। कहीं कहीं इसको, इसके द्वारा किसी चीज़ को काटने में भी यूज किया जाता है, वायर वगैरह को, जो स्टील वायर होता है उसको काटने में भी यूज किया जाता है, लेकिन वो एक इमरजेंसी कंडीशन में है, ठीक है। जनरली प्लायर से भी वायर कटता है। तो अब इसमें से जो है कि चीजल का जो मुख्य काम है, ठीक है, इसको हिंदी के माध्यम से ध्यान में रखें। हिंदी में से क्या कहता है, छेनी कहा गया है हिंदी में, और छः से छेनी हो गया और छः से जो है कि क्या हो गया, छांटना। इसी छांटना को इंग्लिश में चिपिंग कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो छेनी का जो कार्य है, चीजल का जो कार्य है, उसका काम क्या है, चिपिंग करना, मतलब हटाना, छांटना, ठीक है। अब इसका बात जो है 98 नंबर का क्वेश्चन में हम लोग देखते हैं। 98 का क्वेश्चन कह रहा है कि बड़ी सपाट सतह से धातु निकलने के लिए किस छेनी का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो what is which chisel is used to remove metal from large flat surface, ठीक है। तो इसमें दिया गया फ्लैट सरफेस, ठीक है, तो फ्लैट सरफेस दिया गया है, आप इंग्लिश नाम को भी ध्यान में रखें। तो फ्लैट सरफेस जब दिया गया है तो हम लोग किस चीजल का प्रयोग करेंगे, फ्लैट चीजल का प्रयोग करेंगे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो गया। 98 के बाद आइए हम लोग देखते हैं 99 नंबर का क्वेश्चन में क्या कह रहा है। कह रहा है कोनों और स्क्रीनिंग सामग्री के लिए किस प्रकार के छेनी का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो अब देखिए कोन अगर निकालना है तो उसके लिए किस जो है कि चीजल का हम लोग उपयोग करते हैं, ठीक है। तो उसके लिए जो हम लोग उपयोग करते हैं वो ये है डायमंड पॉइंट चीजल, ठीक है। डायमंड पॉइंट चीजल इसका जो है उपयोग करते हैं हम लोग। 99 नंबर का क्वेश्चन में आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, डायमंड पॉइंट चीजल का, ठीक है। इसके बाद एक हथौड़ा में, हैमर में आई हॉल का उद्देश्य क्या है, क्यों आई हॉल रखा जाता है उसमें? वो आई हॉल इसलिए रखा जाता है कि हैंडल की व्यवस्था ठीक से हो सके, ठीक है। तो हैंडल की व्यवस्था ठीक से हो सके तो मतलब हैंडल ठीक करें। तो 100 नंबर का जो आंसर है, ठीक है, उसका जो है कि आपका हो जाएगा 100 क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, fixed the handle, fixed the handle. इसके बाद 101 नंबर का रहा है कि गांठ हथौड़े, ठीक है, what use the, what is the use of lamp hammer, ठीक है। अब इसका उपयोग क्या है, ठीक है, तो ये एक प्रकार का जो हैमर है, ठीक है, ये इस तरह का है, ठीक है। तो ये जो है कि मैलेट हैमर जो है एक लकड़ी का हैमर होता है, ठीक है। यह जो है कि आपको जो है कि स्लेज हैमर है, यह जो हैमर है क्या है, यह हैमर, इस हैमर की बात करते हैं तो यह आपका जो है कि स्लेज हैमर है। कौन सा हैमर है, स्लेज हैमर, ठीक है। अब इस तरह का उपयोग जो करते हैं तो कोई ना कोई चीज़ को जो है कि विध्वंस करने के लिए, तो लाइट डिमोल्टेशन वर्क इसका हो जाएगा, ऑप्शन 101 का ऑप्शन नंबर डी आंसर सही हो जाएगा, लाइट डेंटिनेशन, ठीक है, डिमोल्टेशन वर्क, हल्का विध्वंस कार्य, मतलब हथौड़ा से जो है कि जब तक किसी को चोट लगेगा या फिर उसको जो है कि मतलब एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जाएगा, ठीक है। 102 नंबर में देखते हैं अब, मैलेट का उद्देश्य क्या है? लकड़ी का हथौड़ा को मैलेट का जाता है। जनरली लकड़ी का हथौड़ा इस आकार का नहीं होता, ठीक है। उसका जो है कि ये भी भाग जो है कि ये जो देख रहे हैं यह भी लकड़ी का ही बना होता है और हैंडल भी लकड़ी का ही बना होता है। लेकिन यहाँ पे 101 नंबर में क्या है, यह लोह धातु का बना हुआ और हैंडल लकड़ी का बना हुआ। तो मैलेट में क्या होता है, दोनों लकड़ी का ही बना होता है, तो उसका उपयोग हल्के कार्य के लिए करते हैं, ठीक है। तो इसका जो है कि 102 नंबर का क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, हल्का कार्य किसमें दिया गया है, ठीक है, स्ट्राइक ऑन सॉफ्ट मेटल, ठीक है, तो ये भी हल्का ही हो गया, सॉफ्ट मेटल है तो यह भी हल्का ही हो गया, तो ऑप्शन नंबर जो है कि बी इसका सही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद 103 नंबर में हम लोग देखते हैं स्पेस लिमिट में किस स्क्रू ड्राइवर का उपयोग करते हैं, ठीक है। तो इसमें से कौन सा स्क्रू ड्राइवर का हम लोग उपयोग करते हैं इसकी बात कर रहे हैं, तो ठीक है, स्टम्पी स्क्रू ड्राइवर का उपयोग हम लोग करते हैं। तो स्टम्पी स्क्रू ड्राइवर 103 नंबर का क्वेश्चन में आ जाएगा आपका, 103 का क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सी नंबर स्टम्पी स्क्रू ड्राइवर, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन 104 है, किस वाइस का उपयोग बहुत छोटे कार्य के लिए करते हैं। तो जनरली हम लोग जानते हैं वाइस का काम क्या होता है, जॉब को पकड़ना। तो जैसा जॉब रहता है उस तरह से उसको जो है कि पकड़ा जाता है, ठीक है, तो उस तरह से उसको पकड़ा जाता है। तो आइए इसमें देखते हैं सबसे छोटे काम के लिए किस वाइस का प्रयोग करते हैं। सबसे छोटे काम के लिए हम लोग पिन वाइस का प्रयोग करते हैं। तो 104 का जो क्वेश्चन है उसका आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर। क्या कौन सा आंसर हो जाएगा, सी नंबर आंसर हो जाएगा, पिन वाइस, ठीक है। इसके बाद 105 है, तो टायर की जांच किस स्थिति में नहीं की जानी चाहिए, ठीक है। तो टायर की जांच उस स्थिति में नहीं की जानी जब गाड़ी जो है लंबे समय से या लंबी दूरी से चल के आया है, उस समय जो है कि टायर का जांच नहीं करना चाहिए। तो tyre is hot long run, ठीक है, तो लंबे समय से चल के आया हुआ है। 105 नंबर का क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा डी नंबर, ठीक है, लंबे समय के बाद टायर गर्म हो जाता है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी हो गया। इस तरह से जो है कि आप लोग ROYAL TEACHING CENTER YouTube channel को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं फिर नेक्स्ट।